ऊपर में हमारे पास लेवल रहेगा रेजिस्टेंस का फिफ्टी वन थाउज़ेंड, ये तोड़ता है तो ऊपर में दूसरा resistance fifty one thousand four hundred, ये दूसरा रेजिस्टेंस का काम करेगा और फिर ऊपर फिफ्टी टू थाउज़ेंड भी जा सकता है। फायदा किसमें? फायदा हमें डिप्स पर बाइंग करने में। ऊपर सेलिंग में ट्रैप हो सकते हैं, क्योंकि अगर हम लोग सारे इंडाइसिस को अगर ट्रैक किया जाए, हमारे ग्लोबल मार्केट को छोड़ दो, हमारे इंडियन मार्केट में पैसा वही लगाएंगे जहाँ बड़ा बनेगा, या तो भले चला जाए तो कोई दिक्कत नहीं। पचास पचास सौ सौ पॉइंट्स अगर हमारा इंडेक्स बढ़ रहा है ना तो एकदम से बड़ी गिरावट हमें देखने को नहीं मिलेगी। कैश ने twenty two hundred fifty two crore की बाइंग कर ली है कैश के अंदर, मतलब कैश में नेट नेट कल के दिन में बाइंग हुई। एफ के कैश के सामने एफ I S ने इंडेक्स फ्यूचर ज़्यादा बाय किया और STOCK फ्यूचर्स की हम लोग बात करें तो STOCK फ्यूचर्स भी उन्होंने बाय किया। हेलो ट्रेडर्स, आज की Trading में होप आप लोगों को मजा आया होगा। और कल है Nifty की एक्सपायरी। क्या कल भी मार्केट इसी तरह सबको ब्लफ करेगा जैसे आज के मार्केट में सभी को ब्लफ किया, कहीं ना कहीं सेलिंग साइड बैठा है और बाद में मार्केट ने बहुत ही अच्छी रिकवरी ली। हम बात कर रहे हैं Bank Nifty की। वो बोलते हैं ना कि ताश के खेल में कोई भी पत्ते फेंक सकता है, लेकिन असली खिलाड़ी वही है जो खेल खेल के चला जाए। तो वही हुआ Bank Nifty में, हमने ऊपर में भी हम लोग बाइंग साइड में जब फंसे हुए तो नीचे एवरेज करके बहुत बढ़िया पैसा बनाया। अब हम बात करेंगे कल के दिन क्या इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाले Nifty में एक्सपायरी के हिसाब से, या फिर Bank Nifty की चाल कैसे रहने वाली है। Nifty आप लोगों को पता ही होगा कि हम लोग लाइक बहुत दिनों से बुलिश चल रहे हैं और वो बुलिश कैंडल या फिर बोल सकते हैं स्ट्रीक वैसे ही चली आ रही है। बीच में थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर आया था, वहाँ पर हमने सेलिंग साइड के भी ट्रेड्स बनाए थे। कल क्या लगता है? कल हमें ऐसा लग रहा है कि यहाँ से Bank Nifty हो या Nifty हो, दोनों में अपमूव कंटिन्यू रह सकता है। आज जो मार्केट ने ब्लफ कर दिया उसके सामने जो लास्ट आवर में हम लोगों ने तेजी देखी वो तेजी हमें लग रही है यहाँ से कंटिन्यू रह सकती है। क्यों? क्योंकि फॉलो अप बाइंग I, last में जो बाइंग आई या फिर बड़ी बड़ी कैंडल्स थी, कोई भी STOCK आप देखोगे लास्ट लास्ट में सब में बढ़िया खरीदारी आई। अगर हम लोग एफ I D S के डाटा की बात करेंगे तो इवनिंग में मुझे जहाँ तक अंदाजा है कि हमें डाटा पॉजिटिव दिखेगा, एफ I D S दोनों ने मिलकर बाइंग की होगी। एक्सपायरी के हिसाब से थोड़ा सा हम लोग देखेंगे कि Bank Nifty आज के दिन थोड़ा सा नेगेटिव रहा, वो एक चीज़ थी। अब चलिए ज़्यादा देर नहीं करते, शुरू करते हैं हम लोग Bank Nifty का एनालिसिस, फिर हम लोग Nifty ले लेंगे। तो Bank Nifty में सबसे पहले अच्छी क्लोजिंग देखेंगे। क्लोजिंग हुई है fifty thousand six eighty five, करीब करीब हंड्रेड पॉइंट्स के करीब हम लोग नेगेटिव साइड में जाकर के क्लोज हुए। इंपॉर्टेंट लेवल्स कौन कौन से रहेंगे Bank Nifty में? आपको दो से तीन चीज़ें याद रखनी है। अगर समझो आप Bank Nifty ट्रेड कर रहे हो, कोई पोजिशनल ट्रेड है और ट्रेड करना चाहता है, या फिर किसी को बड़े टारगेट के लिए ट्रेड चाहिए, या फिर एकदम डिमांड जोन में जाकर के ट्रेड करना है कि भाई यहाँ पर रिस्क मेरी मिनिमम हो जाएगी, तो उसके लिए बाइंग जोन है फोर्टी नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड। ये बाइंग भी है और ये हमारा डिमांड एरिया भी हम लोग इसको बोल सकते हैं, क्योंकि इस एरिया के पास जाकर के ना सस्टेन नहीं कर रहा है, इस एरिया के पास जा रहा है, यहाँ से वापस से बाइंग आ जाता है, फिर पचास पाँच सौ इक्यावन हज़ार इक्यावन पाँच सौ यहाँ तक के लेवल्स दिखा देते हैं। तो ये एक बेहतरीन जगह है बाइंग के लिए, इसके नीचे जाकर के सस्टेन करेगा तभी हम लोग बेयरिश हो सकते हैं Bank Nifty के ऊपर। तब तक क्या होगा, कंसोलिडेट करेगा, कभी fifty two thousand two sorry fifty thousand two hundred आएगा, फोर हंड्रेड आएगा, fifty thousand seven hundred eight hundred, ये सब ऐसी रेंज में ऐसे घुमाता रहेगा। तो अगर किसी को मेजोरिटी बड़ा पोजीशन बनाना, बाइंग करनी है या फिर एक अच्छा डिप पर बाइंग करनी है तो वो ये लेवल रहेगा। अब हमारी क्लोजिंग तो हमारी दूर की है, तो एक सपोर्ट एरिया उससे पहले हमें कौन सा मिल रहा है, वो मिल रहा है फिफ्टी थाउजेंड टू एटी, जो हमारा प्रीवियस क्लोज भी था और आज भी हम लोगों ने देखा कि नीचे आया, लेकिन वहाँ से हमारे पास ऊपर भी वापस से Bank Nifty आए। अब रेजिस्टेंस हम लोग कहाँ पर फेस कर रहे हैं? ऊपर हम लोगों ने देखा कि कल जो क्लोजिंग आई थी वो पचास हज़ार आठ सौ के पास में आई थी और आज वहाँ से हम लोगों ने देखा सौ, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट का जो हमें दिखाई दिया मोमेंटम, वो मोमेंटम आया नेगेटिव साइड। तो पचास आठ सौ कल के दिन में मतलब हम लोगों ने देखा क्लोजिंग और ऊपर में फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर जाकर के सस्टेन नहीं किया था। तो ऊपर में हमारे पास लेवल रहेगा रेजिस्टेंस का फिफ्टी वन थाउजेंड, ये तोड़ता तो ऊपर में दूसरा resistance fifty one thousand four hundred, ये दूसरा रेजिस्टेंस का काम करेगा और फिर ऊपर फिफ्टी टू थाउजेंड भी जा सकता है। अब अगर हम लोग बात करें रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो की या फिर फ़ायदा किसमें, फ़ायदा हमें डिप्स पर बाइंग करने में, ऊपर सेलिंग में ट्रैप हो सकते हैं क्योंकि अगर हम लोग सारे इंडाइसिस को अगर ट्रैक किया जाए, हमारे ग्लोबल मार्केट को छोड़ दो, हमारे इंडियन मार्केट में ही हम लोग देखें, चाहे Nifty हो, सेंसेक्स हो, मिड कैप Nifty हो, तीनों चारों ने नए लाइफ टाइम हाई मारे, सिर्फ Bank Nifty थोड़ा सा लगाड़ रह गया। ऐसा नहीं बैंकिंग सेक्टर में बाइंग नहीं है, लेकिन वो हिसाब की बाइंग नहीं हुए। तो क्या अगला नंबर Bank Nifty का जो ऑल टाइम हाई मारेगा या फिर वापस से नया हाई हम लोग देखेंगे जो fifty two thousand eight hundred, fifty three thousand के आसपास के लेवल से हो सकता है वहाँ पर भी चला जाए मार्केट। तो थोड़ा सा आप डिप्स पर बाय करने की कोशिश करना, एक पोजीशन भी है। कल के लिए INTRADAY में क्या करना है, नीचे हमारे पास स्टॉप लॉस रहेगा fifty one thousand four hundred का, या फिर आप एक सॉरी नीचे में हमारे पास फिफ्टी थाउजेंड टू एट्टी और दूसरा हमारे पास फोर्टी नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड, एक फिफ्टी थाउजेंड टू एट्टी के आसपास आए तो वहाँ से हम लोग बाइंग चालू करेंगे। फोर्टी नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड में मेजोरिटी क्वांटिटी लेंगे। ऊपर में रजिस्टेंस जो फेस कर रहा है वो फिफ्टी वन थाउजेंड का है, अगर ये हार्डल पार कर दिया तो फिफ्टी वन थाउजेंड फोर हंड्रेड के आसपास आराम से निकल जाएगी। यहाँ पर एक चांस बन सकता है कि आप यहाँ पर थोड़ा बहुत सेलिंग लो, सौ दो सौ ढाई सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाकर हिट हुआ तो फिर हम वापस से बाइंग जोन में चले जाएंगे। ये हो गया Bank Nifty का एनालिसिस। अब बात करेंगे Nifty. कल के लिए Nifty में हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाएंगे, रीजन बीइंग यही है एक्सपायरी, और ज़्यादातर हमारे जो खिलाड़ी हैं वो हीरो जीरो ट्रेड करने में ज़्यादा भरोसा रखते हैं, चाहे कैपिटल चली जाए कोई बात नहीं, लेकिन ट्रेड हमें वही करना है हीरो जीरो। वो कहते हैं ना कि पैसा वहीं लगाएंगे जहाँ बड़ा बनेगा, या तो भले चला जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो Nifty की हम लोग बात करते हैं, Nifty twenty four thousand seven seventy आज भी सेवेंटी वन पॉइंट्स ऊपर जाकर क्लोज हुआ। Nifty में सबसे बढ़िया चीज़ पता क्या लग रही है, अगर आप डेली चार्ट्स पर भी देखोगे ना Nifty को, कुछ Trading सेशंस में लगातार ये पॉजिटिव साइड ही आ रहा है। ये देखिए यहाँ पर आप देखोगे ना, एक ये बड़ा कैंडल बना, उसके बाद में फिर एक दिन नेगेटिव आया, बहुत छोटा कैंडल था, फिर दो दिन हमने वापस से पॉजिटिव साइड देखा। ऑलमोस्ट हम लोग हर दिन जैसा देख रहे हैं कि Nifty पॉजिटिव हो रहा है और छोटे छोटे क्वांटिटी में बढ़ रहा है। तो यहाँ पर ये जब छोटे छोटे अमाउंट में कोई भी इंडेक्स बढ़ता है, या फिर वो बोलते हैं ना छोटे छोटे उसमें लाइक छोटे छोटे कैंडल्स आते हैं, तो वहाँ पर एक सस्टेनेबल बाइंग बनती है, छोटे छोटे जब भी प्लस हमें दिखाई देते हैं। तो ये सस्टेनेबल बाइंग क्या होती है कि यहाँ पर सेलर्स उतने मजबूती से नहीं खड़े रहते। एक होता है Nifty एक साथ में 500 पॉइंट बढ़ गया तो वहाँ से 200 250 पॉइंट गिरने की उम्मीद होती है, लेकिन 50 50 100 100 पॉइंट्स अगर हमारा इंडेक्स बढ़ रहा है ना तो एकदम से बड़ी गिरावट हमें देखने को नहीं मिलेगी। तो ये एक सबसे बढ़िया खूबसूरती है Nifty के अंदर, और हमें यहाँ से लग रहा है कि जल्दी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तोड़ करके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के लेवल भी दिखा सकता है। सेक्टर्स की बात करें, IT sector बढ़िया परफॉर्म कर रहा है, कंजम्पशन, पावर, या फिर हम लोग आज बात करें, आज फार्मा सेक्टर ने कमाल दिखाया, Divi's lab all time sorry all time high के पास में भी बोल सकते हैं, और आज का टॉप गेनर भी था। वही दूसरी ओर मार्केट में चीज़ें संभाली गई, मेटल सेक्टर में भी बढ़िया था, हिंडाल्को भागा, जे एस डब्ल्यू स्टील भागा, तो मेटल सेक्टर ने भी काफ़ी हद तक सपोर्ट किया।
यही सब चीज़ें थी आज के दिन में। और कल के दिन भी हमें यही लग रहा है कि थोड़ा सा मेटल्स में हम लोग बाइंग देख सकते हैं, उसके साथ साथ में हो सकता है फार्मा सेक्टर भी कल थोड़ा सा ऊपर की साइड रहे। तो Nifty का थोड़ा व्यू हमारा बाइंग साइड में बाय ऑन डिप्स की हम लोग स्ट्रेटेजी बनाएंगे। अब सपोर्ट रेजिस्टेंस या फिर कल के लिए लेवल्स हमें कौन से ध्यान में रखने वो देख लेते हैं। क्लोजिंग हमारी Nifty की है twenty four thousand seven seventy two, seven seventy, ऊपर में रेजिस्टेंस है twenty four thousand eight hundred का। ये अगर ब्रीच करता है या फिर किसी कारण से कल हम गैप अप खुल जाते हैं तो twenty four thousand eight hundred के बाद सीधा स्टॉप है हमारे पास ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, और यही हमारा टारगेट रहेगा अगर हम लोग बाइंग करके चल रहे हैं। अब ऐसे ही माहौल में हम लोग देख रहे हैं जहां Bank Nifty नहीं बढ़ रहा है, Nifty अकेला बढ़ रहा है, तो एक नीचे की साइड स्टॉप लॉस लगाना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो नीचे हमारे पास पहला सपोर्ट रहेगा twenty four thousand six one zero, इसके पास में हमें बाइंग करनी है। नीचे सौ सौ पॉइंट का आप Nifty में स्टॉप लॉस मान के चलिए आप जहां पर भी बाइंग कर रहे हो। क्यों? क्योंकि इतना इंडेक्स पड़ा हुआ है ना, अगर समझो करेक्शन आने वाला होगा तो चार सौ पाँच सौ पॉइंट का भी करेक्शन आ सकता है। तो होगा क्या भाई, सौ पॉइंट का लॉस हम लोग मार्केट को दे दें, वो किसी भी लेवल पर आप बाइंग करो, मार्केट एकदम बुलिश ट्रेंड में बढ़िया बाइंग बन रही है, डेली हम लोग देख रहे हैं बायर्स आकर के खड़े हो रहे हैं, तो हमारा हंड्रेड पॉइंट का रिस्क हमेशा हम लोग लेकर के बाय करते जाएंगे। सेलिंग की पोजीशंस जल्दी से नहीं बनेंगे। सेलिंग कब बनाएंगे? जब लाइफ हाई नया तोड़ेगा तो उसके बाद में एक रिट्रेसमेंट आएगा, लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, वहां पर हम लोग करेंगे। दूसरा सपोर्ट है हमारे पास twenty four thousand four seventy या फिर twenty four thousand five hundred, एक ये सपोर्ट का काम कर रहा है, ये एक साइकोलॉजिकल नंबर भी हो जाता है। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें राइटिंग की तो कॉल राइटिंग हो या पुट राइटिंग हो, सबसे ज़्यादा राइटर्स एक राउंड स्ट्राइक प्राइस रहती है ना, तो यहाँ पर हो सकता है कि लोगों ने राइट करके रखी हो पोजीशन ऊपर में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के उधर कॉल राइटिंग हमें मिल जाएगी थोड़ी बहुत और नीचे में हमें पुट राइटिंग थोड़ी बहुत मिल जाएगी। तो आइदर इस साइड निकले या उस साइड निकले तब तो ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन रहेगा, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन जब हम लोग बात करेंगे सिर्फ कल के लिए, कल के लिए रेंज रहेगी दो सौ से ढाई सौ पॉइंट और उसी रेंज में हमें ट्रेड करके पैसा बनाना है। नीचे एक अहम सपोर्ट है twenty four thousand one twenty या फिर हम लोग ट्वेंटी फोर थाउजेंड एटी के अराउंड का जो लो मारा था बजट वाले दिन पे, फिर उसके बाद में आया नीचे बाजार, लेकिन वहाँ पर सस्टेन उतना नहीं किया, तो twenty four thousand one twenty एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। ये ब्रीच कर दिया तो नीचे हो सकता है हम लोग ज़्यादा गिरावट एक देखने को मिले, लेकिन फिलहाल जिस हिसाब से मार्केट का मूड माहौल बना है, चीज़ें हैं, ग्लोबल मार्केट्स काफ़ी अच्छे हैं। अगर हम देखें जिस हिसाब से डाउ जोन्स बढ़ा हुआ है या फिर Global Indices बढ़े हुए, उस हिसाब से हमारा मार्केट बिल्कुल भी नहीं बढ़ा। डाउ जोन्स ने नीचे से दो ढाई हज़ार पॉइंट की रिकवरी मार दी, जबकि Nifty कहाँ, Nifty अगर उस हिसाब से बढ़ता तो Nifty हमारा ऑल टाइम हाई वापस से टच कर लेता twenty five thousand one hundred और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड। तो इसलिए हमें दिख रहा है यहाँ पर चार सौ से पाँच सौ पॉइंट की अभी भी जगह है Nifty में बढ़ने की। तो कल थोड़ा सा कॉन्शियस रह करके ट्रेड करना, अगर अच्छी डिप मिल जाती है और वहाँ पर हमें लगता है कि फॉलोअप थोड़ी बहुत बाइंग आ रही है तो फिर हम लोग बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी बना करके ही ट्रेड करेंगे। होप आपको ये वीडियो में बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। एक बार हम लोग quickly F I D S का डाटा भी ले लेते हैं कि भाई डाटा, डाटा क्या बोल रहा है हमें।
यहाँ पर आप एफ I D S के डाटा में भी देखोगे ना तो कल के दिन में क्या हुआ, ट्वेंटी अगस्त के दिन 1457 करोड़ की एफ I S ने सेलिंग की है कैश के अंदर और उसके सामने डी I S ने twenty two hundred fifty two crore की बाइंग कर ली है कैश के अंदर। मतलब कैश में नेट नेट कल के दिन में बाइंग हुई। अब अगर हम लोग एफ एन ओ का डाटा उठा करके देखें, अब हम एफ एन ओ का एक बार डाटा देख लेते हैं, तो एफ एन ओ में कल बाइंग हुई अगेन 1974 करोड़ की, जो कि हम लोग कंपेयर करें तो एफ I S के कैश के सामने एफ I S ने इंडेक्स फ्यूचर ज़्यादा बाय किए और स्टॉक फ्यूचर्स की हम लोग बात करें तो स्टॉक फ्यूचर्स में उन्होंने बाय किए थे twenty three hundred twenty three के। नेट नेट अगर हम लोग बात करें तो एफ I S कल पच्चीस सौ करोड़ से और डी I S कल बाईस सौ तेईस सौ करोड़ से नेट नेट कल के दिन में बाइंग हुई थी। और आज के दिन का भी डाटा मुझे जो लग रहा है, अगर हम लोगों ने देखा लास्ट में जो फॉलोअप बाइंग आई, डाटा कल का आज का भी सॉरी पॉजिटिव आएगा, आज जो शाम को हमें पता लगेगा, तो हो सकता है कि कल के दिन हमें एक बढ़िया सा गैप अप मिल जाए, क्योंकि किसी को तो लग रहा है कि भाई मार्केट में तेजी आ सकती है। कुछ ऐसी चीज़ पकड़ी है जो हमें पता नहीं हो, क्योंकि डाटा तो यही बोल रहा है कहीं ना कहीं डाटा पॉजिटिव आया है, कल का भी आया और आज का भी हम लोग देखेंगे वो पॉजिटिव आने के आसार है। तो उस हिसाब से थोड़ा सा आपको कॉन्शियस रहकर ट्रेड करना है, एग्रेसिवली शॉर्ट सेलिंग नहीं करनी है। और मिलेंगे कल वापस से लाइव Trading में, वहाँ पर आप लोगों को सपोर्ट मिल ही जाता है। जिन्होंने एनरोल नहीं किया लाइव Trading के लिए वो लोग भी एनरोल कर दीजिए, क्योंकि लाइव Trading में हम आपका रिस्क मैनेज करवा देते हैं प्रॉपर तरीके से। या फिर होता है ना फोमो होता है, किसी को ये भी डर रहता है कि भाई यहाँ पर निकले, जैसे आज के दिन आज का जो सिनेरियो बना था, Bank Nifty ब्लफ कर रहा था कर रहा था कर रहा था और उस टाइम पर हमने बहुत सारे क्लाइंट्स को बोला, लेकिन वो होता है ना बहुत, अगर हमने बीस लोगों को बोला तो बीस लोगों में से दो चार लोग फिर भी पोजीशन काट लेते हैं। तो ये चीज़ भी आज हुई, मतलब समझो कहीं ना कहीं डर तो हमें भी था, लेकिन दिख रहा था क्लियरली ब्लफ कर रहा है, Nifty गिर नहीं रहा, Bank Nifty गिर रहा है तो भी ब्लफ करके गिर, और जब ऊपर चढ़ा तो बढ़िया तेजी भी आई, प्रीमियम फटने लग गए, प्रीमियम बहुत तेजी से बढ़े, तो वहाँ पर कुछ लोगों को पैसा बना, कुछ लोगों का गया भी, और ये एक पार्ट है Trading का। जब तक आपने क्वांटिटी मैनेज ढंग से नहीं की तब तक आपको प्रॉफिट नहीं बन सकता। वो बोलते हैं ना कि जिम के अंदर एक्सरसाइज सिर्फ ट्वेंटी परसेंट है, एट्टी परसेंट डाइट है, वैसे ही Trading में एडवाइजरी सिर्फ ट्वेंटी परसेंट है, एट्टी परसेंट आपका रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट है। होप आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आया, पसंद आया हो तो चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, जिससे हमें एक मोटिवेशन मिले और ऐसे वीडियो आपके लिए लाने के लिए। Thank you guys.